जय हिंद friends, I am Shubham, welcome to my YouTube channel SM STUDY GURU. UPSSSC LOWER PCS 2019 का एग्जाम 30 सितंबर और 1 अक्टूबर को चार पालियों में समाप्त हुआ। आज इस, इस वीडियो में बात करेंगे 30 सितंबर मॉर्निंग शिफ्ट के रीजनिंग सेक्शन की। इन सभी पेपर के PDF हमारे telegram चैनल से मिल जाएंगे। आप लोग हमारे telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। मिलाने के बाद अपने अपने मार्क्स कमेंट जरूर करिएगा कि आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं। और अगर आपको वीडियो ये अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज का अपना सेशन। देखिए पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, एक कूट भाषा में टेबल को ये लिखा जा रहा है तो चेयर को क्या लिखा जाएगा। यहाँ से देखिए table, T A B L E, table को क्या लिखा जा रहा है तो एस वाई वाई एच और जेड। तो यहाँ से देखिए नीचे से एस का टी प्लस वन, यहाँ पर plus two Y Z A, यहाँ पर Y Z A B plus three, यहाँ पर प्लस फोर, यहाँ पर जेड और ई तो प्लस फाइव। तो one two three plus five, ये नीचे से ऊपर से देखिए minus one, minus two, minus three, minus four और माइनस का फाइव हो रहा है। तो जिस हिसाब से मैंने सीरीज बनाई उस हिसाब से आप सीरीज बना लीजिए। तो चेयर तो C H A I R, तो नीचे से देखिए बी का प्लस वन हो जाएगा, तो यहाँ से हो जाएगा बी का सी। अब इसमें प्लस टू करेंगे नीचे से, तो नीचे से प्लस टू करेंगे तो एफ, एफ जी एच। तो देखिए बी एफ स्टार्टिंग में, तो बी एफ स्टार्टिंग किस ऑप्शन में, ऑप्शन डी। सिर्फ और सिर्फ एक ही ऑप्शन मिल रहा है, ऑप्शन डी। तो ऑप्शन डी यहाँ से इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पूरा इसको करेंगे तो हो जाएगा एक्स ई एम, तो B F X E M, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ से बोल रहा है यदि, यदि दो, दो का जो अर्थ है वो माइनस है, दो का अर्थ है माइनस, माइनस का अर्थ है गुणा, गुणा का अर्थ है भाग और भाग का अर्थ है प्लस। तो इस समीकरण में रखने पर कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो यहाँ से हम ऑप्शन सी, यहाँ से इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। हम रख के देख लेते हैं। तो छः, यहाँ पर भाग, भाग के, भाग को क्या लिखा जा रहा है, भाग को लिखा जा रहा है प्लस, तो छः प्लस बारह, उसके बाद हो रहा है गुणा, तो गुणा को लिखा जा रहा है भाग, तो जब भाग करेंगे तो तीन, उसके बाद माइनस, माइनस को लिखा जा रहा है इंटू, तो इंटू कर देंगे पाँच, और उसके बाद प्लस, प्लस को लिखा जा रहा है माइनस, तो माइनस पंद्रह बराबर देखिए ग्यारह आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो यहाँ से देखिए छः प्लस तीन चौकू बारह, यहाँ से तीन का जब बारह में भाग देंगे तो चार इंटू पाँच माइनस का पंद्रह, यहाँ से कितना हो जाएगा पाँच चौकू बीस और बीस और छः छब्बीस, छब्बीस माइनस पंद्रह करेंगे तो आ जाएगा ग्यारह। तो इसका सही ऑप्शन है जो वो इसका सही ऑप्शन आ जाएगा ऑप्शन सी, इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ से देखिए बोला उक्त आकृ-, आकृति का चयन करिए जो सी से वही संबंध है जो बी का ए से है। तो यहाँ से देखिए इस टाइप इधर ये एरो देखिए ऊपर तरफ था फिर इधर हो गया, मतलब 90 डिग्री घुमा रहे हैं। तो जब ऊपर एरो इधर है तो जब घुमाएंगे तो एरो इस तरफ हो जाएगा। तो देखिए एरो इस तरफ किस में है, ऑप्शन बी और ऑप्शन सी में। और लेकिन यहाँ पर एक चीज़ आप और नोटिस की होगी, तो एक चीज़ इसमें डार्क हो जा रही है। इस देखिए इसमें चारों लाइट है तो इसमें देखिए एक ये डार्क सर्कल बन जा रहा है, ये देखिए इस जगह पे डार्क सर्किल बन जा रहा है यहाँ पे, इस जगह पे। तो इसमें भी देखिए इन चार में चारों लाइट हो तो एक डार्क सर्किल बना देंगे, तो एक डार्क सर्किल बनाएंगे तो ऑप्शन सी यहाँ से सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। बोल रहा है अनुसरण करना, अनुसरण करना, परिहार करना, अस्वीकार करना, अपेक्षा, अनदेखी, आग छिपाना, भूलना या अवहेलना। इसमें से आपको डिफरेंट बताना, तो डिफरेंट हो जाएगा पहचानना, पहचानना है वो थोड़ा डिफरेंट हो जाएगा, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है जयपुर, जयपुर, जोधपुर, जैसलमेर, छतरपुर, अजमेर, बीकानेर, चित्तौड़गढ़, कोटा, सीकर और पुष्कर, इसमें से डिफरेंट क्या है? तो जो जोधपुर, जयपुर ये सब दे रखे हैं, ये फिर ये सभी राजस्थान के शहर हैं। छतरपुर, छतरपुर डिफरेंट है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी छतरपुर। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन में बोल रहा है निम्नलिखित आरेख एक कंपनी, तो ये देखिए नीचे आरेख दे रखा है, उसमें से चार नीचे सर्वेक्षण दे रखे, तो सर्वेक्षण में भाग लेने वाले कर्मचारियों की कुल संख्या चौवन है। अगर जितनी भी संख्याएं दे रखी हैं आप उन सबको जोड़ेंगे तो वो चौवन आएगा, तो इसलिए ऑप्शन ए सही हो जाएगा। हमें गलत को पहचानना है। बोल रहा है तीस कर्मचारी हिंदी बोल सकते हो, तो देखिए हिंदी वाले ये रहे, तो हिंदी वाले देखिए बारह आठ बीस और दस तीस, तो ऑप्शन बी भी सही हो गया। तीस कर्मचारी मराठी नहीं बोल सकते, तो देखिए मराठी वाले अगर यहाँ से ये वाले हम हटा दें तो ऊपर क्या बच रहा है, बारह आठ बीस और दस तीस, तो ये भी ऑप्शन सी सही हो गया। तो गलत क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी बचा, तो यही इसका गलत आंसर हो जाएगा, तो ऑप्शन डी इसका गलत हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। बोला एक पासे की दो स्थितियां दे रखी हैं, उसमें से आपको दो के विपरीत बताना है, लेकिन पाँच के विपरीत हमको एक दे रखा है, तो पाँच के विपरीत हम पहले से ही एक लिख लेंगे। उसके बाद हम इसके बाद एंटी क्लॉक वाइज चलेंगे, तो पाँच के बाद आएगा छः, छः के बाद आएगा दो। अब यहाँ से देखिए एक के बाद एक के बाद आएगा तीन, तीन के बाद आएगा चार, तो एक के बाद तीन फिर चार। पूछ रहा है दो के विपरीत, तो दो के विपरीत कौन सा हो जाएगा, चार, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। सात का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। बोल रहा है बिंदु ए से, ये देखिए इस क्वेश्चन में ये क्वेश्चन गलत है, यहाँ पर सही से यहाँ पर ए और बी के बीच की देरी दे रखी है, जबकि ए भी जो पहुँच रहा है बी पर पहुँच रहा है, जॉर्ज भी पहुँच रहा है बी पर पहुँच रहा है, कुछ इस प्रकार का फिगर बन रहा है, इस टाइप से फिगर बन रहा है। यहाँ पर भी बी दे रखा है, इस जगह पर भी बी दे रखा है, इस जगह पर भी बी दे रखा है, और ए है वो यहाँ पर है, और ए से बीच के बीच की न्यूनतम दूरी पूछ रहा है, तो यहाँ से कुछ क्लियर नहीं हो रहा है, इसलिए इस क्वेश्चन को हम गलत मान रहे हैं, इसलिए हम इसको नहीं लगाएं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। बोल रहा है एक चुनाव, एक चुनाव के दौरान राजनीतिक अन्य दलों के प्रत्याशियों के लिए अपशब्दों का इस्तेमाल करते हैं, कुछ तो अपसे अशिष्ट संकेत भी करते हैं। तो यहाँ से देखिए क्या दे रखा है, महिलाओं व बच्चों को चुनावी सभा में शामिल होने की अनुमति नहीं दी जानी चाहिए, ये कहीं नहीं दिया गया हुआ है, तो ये दूसरा तो नहीं होगा, लेकिन चुनाव आयोग को सभी राजनीतिज्ञों के लिए कठोर आचार संहिता लागू करनी चाहिए। तो ऑप्शन बी, ऑप्शन बी यहाँ से मैच कर रहा है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा केवल दो अनुसरण करता है। ऑप्शन बी यहाँ से केवल दो अनुसरण करता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। बोला डॉक्टर की चेतावनी के बावजूद रमेश जो मधुमेह का रोगी है उसने अपने मित्र के विवाह के अवसर पर आइसक्रीम खाई। तो देखिए मित्र रमेश की अधिक पसंद नहीं करता था, गलत, ये नहीं होगा। डॉक्टर को आइसक्रीम पसंद है, ये भी नहीं होगा। आइसक्रीम रमेश के स्वास्थ्य के लिए अच्छी नहीं है, मधुमेह के रोगी डॉक्टर को पसंद नहीं करते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आइसक्रीम जो है वो रमेश के स्वास्थ्य के लिए अच्छी नहीं है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। बोल रहा है निर्धारित परिवहन हड़ताल के कारण बाजार में सब्जियों की कमी हो जाएगी, मूल्य भी बढ़ जाएंगे। तो सरकार को परिवहन संघ के हड़ताल निरस्त करने के लिए बात करनी चाहिए, दुकानदारों को पहले से अतिरिक्त सब्जियां खरीद कर भंडारित कर लेनी चाहिए। तो जब निर्धारित परिवहन हड़ताल थी तो ये सही है, दुकानदारों को पहले से अतिरिक्त वो कर लेनी चाहिए और सरकार को परिवहन के हड़ताल को निरस्त करने के लिए बात करनी चाहिए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा एक व दो दोनों। अगला क्वेश्चन देखते हैं। बोला दर्शनीय, दर्शनीय मतलब आंखें, आंखों का जो संबंध है वो दर्शन से है, तो श्रवण मतलब सुनने का संबंध किससे हो जाएगा, कान से। तो इसका सही हो जाएगा बारह का डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। पुस्तक, पुस्तक जो है लेखक लिखता है, लेखक लिखता है पुस्तक, तो गीतकार जो है वो गाना। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी गीतकार, लिरिक्स, लिरिकिस्ट। तो इसका हो जाएगा सही आंसर ऑप्शन बी। यहाँ से देखिए कॉपर, तो जो सी को सी कॉपर, कॉपर का कूट भाषा में ये लिख रहे हैं, सल्फर को ये लिख रहे हैं, तो सोडियम को क्या लिखा जाएगा ये आपको बताना है। तो यहाँ से देखिए कॉपर, तो सी को तो सी ही रहने दिया, ओ को प्लेस वैल्यू लिख दी ओ की पंद्रह, उसके बाद पी को पी ही रहने दिया, उसके बाद पी की प्लेस वैल्यू लिख दी सोलह, उसके बाद ई को तो वही रहने दिया और आर की प्लेस वैल्यू लिख दी अठारह। तो इसी तरीके से हम सोडियम का निकाल लेंगे, सोडियम का तो एस को एस ही रहने देंगे, यहाँ से देखिए एस को एस ही रहने देंगे, ओ की प्लेस वैल्यू लिखेंगे कितनी आ जाएगी पंद्रह, फिर डी को डी ही रहने देंगे, आई की प्लेस वैल्यू लिखेंगे कितनी आ जाएगी नाइन, फिर यू को यू और एम की प्लेस वैल्यू लिखेंगे तो तेरह। देखिए किस ऑप्शन में एस पंद्रह डी नाइन यू तेरह, तो ऑप्शन सी चौदह का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। बोला मंच पर प्रदर्शन कर रहे एक बच्चे की ओर अंकित करते हुए एक व्यक्ति ने कहा कि वह शिल्पी का, शिल्पी की पुत्री का भाई है। तो शिल्पी की पुत्री का भाई है, ये कोई मंच पर वो कर रहा है। और शिल्पा मेरे पुत्र की माँ है, तो मेरे पुत्र, मेरे पुत्र की माँ, मान लीजिए इनकी माँ की सास, की सास मान लीजिए इनकी, तो इसकी मम्मी हो गई सास की बहू, है यदि वह शिल्पा की पति नहीं, तो ये शिल्पा का पति नहीं है, इसका मतलब जो है कि ये इसकी मम्मी नहीं, इसका मतलब ये कोई और है, चाची हो सकती हैं या फिर कोई और भी हो सकती हैं। तो इनका संबंध तो पूछ रहा है कि उसका मंच वाले बच्चे के पिता से क्या संबंध है, तो बताना है उसके मंच वाले बच्चे के पिता से क्या संबंध है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा चाचा, मामा या फिर मौसा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा तेरह का ए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। कुछ बिल्लियाँ भौंकती हैं, जो भौंकते हैं वे सोते नहीं हैं, सभी हाथी सोते हैं, कोई बिल्ली हाथी नहीं है। तो देखिए इसको किस तरीके से बनाएंगे, इसको बनाएंगे कुछ बिल्लियाँ, कुछ जो कैट हैं वो भौंकती हैं, जो भौंकते हैं वो सोते नहीं हैं। तो यहाँ देखिए सोने वाले जो अलग आ जाएंगे और सभी हाथी जो हैं वो सोते हैं, ठीक है। और कोई बिल्ली हाथी नहीं है, तो कोई बिल्ली जो है, जो कैट है वो हाथी नहीं है। तो कुछ बिल्लियाँ सोती नहीं हैं, तो कुछ बिल्लियाँ सोती नहीं, कुछ बिल्लियाँ जो हैं वो सोती नहीं हैं। तो सीधी सी बात है कि जो कुछ कैट है वो सोती नहीं, तो ऑप्शन ए, ऑप्शन ए यहाँ से सही हो जाएगा। कुछ हाथी, जो कुछ हाथी हैं वो भौंकते हैं, तो यहाँ से ये गलत हो जाएगा, यहाँ से कोई अवधारणा ही नहीं मिल रही है। जो बिल्लियाँ चीखती हैं वे हाथी हैं, जो बिल्लियाँ चीखती हैं, जो बिल्लियाँ चीखती हैं वो हाथी हैं, तो ये भी गलत हो जाएगा। जो हाथी भौंकते नहीं हैं, जो हाथी जो हैं भौंकते नहीं हैं वे बिल्लियाँ हैं, तो यहाँ से कोई सटीक नहीं, इसका केवल एक, तो इसका सही आंसर हो जाएगा केवल एक अनुसरण करता है, ऑप्शन ए यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एस टी ई एम, तो यहाँ से देखिए एस टी ई एम, इसके बाद जो सीरीज़ दे रखी है इसमें आपको बताना है कि इसका सही आंसर क्या होगा। तो देखिए हम लास्ट वाले में, स्टार्टिंग में तो बी भी दे रखा था, अगर लास्ट वाला हम चेक कर लें तो यहाँ से देखिए एम, एम की प्लेस वैल्यू यहाँ से कितनी आ रही थी, एम की प्लेस वैल्यू यहाँ से आ जाएगी, देखिए एम की प्लेस वैल्यू हो जाएगी तेरह, यहाँ से वी की प्लेस वैल्यू देखिए इस जगह से वी की प्लेस वैल्यू है बाईस, हम इसी से निकाल लेंगे। पी की प्लेस वैल्यू यहाँ से हो जाएगी सोलह, वाई, वाई की प्लेस वैल्यू हो जाएगी पच्चीस, एस, एस की प्लेस वैल्यू हो जाएगी उन्नीस, और बी, बी की प्लेस वैल्यू कितनी हो जाएगी छब्बीस, छब्बीस तो जेड तक होगी, फिर सत्ताईस ए और अट्ठाईस का बी, जैसे अट्ठाईस। तो अगला पूछा है तो यहाँ से देखिए तेरह तीन सोलह, सोलह तीन उन्नीस, उन्नीस और तीन कितना हो जाएगा बाईस, क्योंकि तीन तीन का देखिए बैच चल रहा है, बाईस तीन पच्चीस तीन अट्ठाईस, तो यहाँ तीन बाईस, बाईस देखिए बाईस की प्लेस वैल्यू किसकी होती है टी, टी यू वी, तो बाईस की हो जाएगी वी, इसका सही देखिए लास्ट में वी किसमें ऑप्शन में, ऑप्शन सी, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ से देखिए jam, jam lack N I I P O G R U E, तो इसमें आपको बताना है अगला क्या होगा। तो यहाँ से देखिए जैम, जैम के बाद जे के एल, तो यहाँ से प्लस टू हो रहा है, तो इसमें से प्लस टू करेंगे तो टी में अगर प्लस टू करेंगे तो टी के बाद क्या है, टी यू वी, तो एक तो वी मिल गया। उसके बाद देखिए क्या हो रहा है ए और ई के बीच में, तो A B C D E, तो प्लस फोर हो रहा है, तो ए में भी प्लस फोर करेंगे, तो ए में प्लस फोर करेंगे तो बी सी डी और ई, तो यहाँ से हो जाएगा वी और ई। उसके बाद देखते हैं लास्ट वाले में एम वाले में क्या हो रहा है, तो एम वाले में देखिए के एल एम माइनस का टू हो रहा है, तो देखिए माइनस को टू करेंगे तो सी में, सी में माइनस टू करेंगे तो हो जाएगा ए, तो देखिए V E A, V E A आ गया और इनकी प्लेस वैल्यू का ऐड दे रखा है। यहाँ से देखिए जैम में, जैम में देखिए तो यहाँ से हो जाएगा एम का तेरह, इसका एक और जे का दस, तो इन तीनों को ऐड कर देंगे तो हो जा रहा है चौबीस। इसी प्रकार से हम वी ई ए में तो वी का होगा बाईस, ई का पाँच और ए का वन, तो बाईस पाँच सत्ताईस और एक अट्ठाईस। देखिए वी ई ए अट्ठाईस किस ऑप्शन में है, तो वी ई ए अट्ठाईस है ऑप्शन बी में। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन में बोल रहा है निम्नलिखित श्रृंखला को पढ़ें और तय करें कि प्रश्न के स्थान, प्रश्न चिन्ह के स्थान पर कौन सी संख्या आएगी, ये आपको बताना है। तो यहाँ से देखिए इसको थोड़ा जूम करके देख लेते हैं। यहाँ से डिफरेंस देखिए, यहाँ से डिफरेंस है नौ का, इसमें डिफरेंस है, यहाँ से यहाँ से डिफरेंस तिरासी छः का, यहाँ से छः का डिफरेंस, दोबारा देख लेते हैं, यहाँ से छः का डिफरेंस, इसमें नौ का डिफरेंस, इसमें देखिए अर्थ बारह का डिफरेंस, इसमें पंद्रह का डिफरेंस, इसमें देखिए कितने का इक्कीस का डिफरेंस, तो अगले वाले में कितने का डिफरेंस होगा, यहाँ से पंद्रह, यहाँ अट्ठारह का डिफरेंस, तो अगले वाले में होगा इक्कीस का डिफरेंस। देखिए छः तीन तीन का डिफरेंस बढ़ रहा है, छः तीन नौ, फिर बारह, फिर पंद्रह, फिर अट्ठारह, फिर इक्कीस, तो तेईस में अगर इक्कीस का डिफरेंस कर देंगे तो आंसर आ जाएगा दो, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बोला एक पिता, एक पिता और पुत्र की आयु, पिता और पुत्र मतलब फादर और सन की आयु का तेरह अनुपात तीन दे रखा है, और बोल रहा माता की उम्र, माता की उम्र तैंतीस वर्ष है, तैंतीस ईयर है माता की उम्र, तो पिता की आयु का बताना है। तो यहाँ से देखिए पिता की आयु, पिता की आयु माता की आयु का अनुपात बताना है। तो यहाँ से अगर हमें पिता की आयु पता लग जाएगी तो माता की आयु का हम अनुपात निकाल लेंगे। इन चारों ऑप्शन में देखिए किस ऑप्शन से हम पिता की आयु निकाल सकते हैं। तो यहाँ से देखिए पिता और पुत्र की आयु का अंतर माता की आयु से कम है, तो इससे तो निकलेगा नहीं पिता की उम्र। विवाह के समय पिता की उम्र सत्ताईस वर्ष थी, तो इससे भी नहीं निकलेगी पिता की उम्र, क्योंकि हमें फिर यहाँ से करेक्ट एज नहीं पता लगेगी ना कि अभी पिता की उम्र क्या है। पिता और पुत्र की औसत आयु माता की औसत आयु से अधिक है, तो सी से भी नहीं निकलेगी, तो ऑप्शन डी बचता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बोल रहा है ए, जो ए है वो बी से लंबा है और बी सी से छोटा है, जो बी है वो सी से छोटा है, बी जो है सी से छोटा है, तो यहाँ से देखिए ये हो जाएगा। उनमें से सबसे लंबा कौन है, तो सबसे लंबा बताना है। तो यहाँ से देखिए ऑप्शन क्या दे रखे हैं हमको, सी सबसे छोटा नहीं है। अगर हम सी को सबसे छोटा नहीं रखेंगे, लेकिन हमको ए और सी में रिलेशन निकालना है, ए और सी में रिलेशन अगर हम निकल आएगा तभी हम यहाँ पे बता सकते हैं कि सबसे लंबा कौन है। लेकिन सबसे छोटा तो हमको पता है सबसे छोटा बी है, लेकिन ए और सी में हमको रिलेशन अगर पता लग जाएगा कि ए और सी में कौन लंबा है, तो हम बता सकते हैं इन दोनों में से सबसे लंबा कौन है। तो देखिए ए और सी में रिलेशन किससे निकल सकता है, तो बी सबसे लंबा नहीं, इससे भी नहीं निकलेगा। सी और बी की औसत लंबाई ए की लंबाई से बराबर है, तो इससे भी नहीं निकलेगा। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। ए और बी की औसत लंबाई जो होगी वो सी से लंबी हो जाएगी, सी इसकी लंबाई से कम है, तो यहाँ से ए सी और बी, तो यहाँ से हमको निर्धारित हो जाएगा ए जो है वो सबसे बड़ा है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बोला ए जो है, ए जो है वो बी का पुत्र है, तो ए है बी का पुत्र है, तो बी का पुत्र हो गया ए। उसके बाद बोल रहा है बी सी का पति है, तो बी जो है सी का पति है, तो सी अगर इसकी माता हो गई, ए पुत्र है। उसके बाद बोल रहा है डी, डी ई की माँ है, तो ई की माँ हो गई डी। और बोल रहा है एफ की पत्नी है, तो एफ की पत्नी है, एफ की पत्नी है, तो एफ इसके पति हो गए। उसके बाद बोल रहा है बी और का संबंध एफ से किस प्रकार है, तो बी का संबंध, इस बी का संबंध एफ से निकालने के लिए देखिए किस ऑप्शन का यूज़ करेंगे, तो डी की माँ सी, डी की माँ सी की सास है, तो डी की माँ, डी की माँ है वो सी की सास है, तो सी की सास कौन सी हो जाएगी, देखिए सी की सास, यहाँ से देखिए क्या करेंगे, तो यहाँ से इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, क्योंकि यहाँ से देखिए बोल रहा था ए के पिता बी हैं, बी की मम, ये सी इसकी मम्मी हो गई थी, फिर डी देखिए इधर ये डी बन रखा, डी और एफ और ई, तो यहाँ से अगर डी की जो माँ है वो अगर सी की सास हो जाएंगी तो इन दोनों की जो पैरेलल बी और एफ का रिलेशन हम यहाँ से निकाल सकते हैं, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ से देखिए पांच छात्र A B C D E एक पंक्ति में इस प्रकार खड़े हैं, ये ए सी ई किनारे स्थान पर हैं, तो जो ए सी ई हैं, ए सी ई है, ए सी ई है वो किनारे स्थान पर नहीं है, तो या तो बी होगा यहाँ पर या फिर डी होगा। तो अगर हम बी और डी का स्थान फिक्स कर लें तो हमें पता लग जाएगा सबसे पहले कौन खड़ा है। तो ई से, से आगे लेकिन ए के पीछे, तो अगर इसमें से हम बी और डी के स्थान फिक्स नहीं कर पाएंगे। ई बिल्कुल मध्य में है, तो यहाँ से भी सी से भी नहीं कर पाएंगे। सी से आगे तीन छात्र हैं, तो सी से आगे तीन छात्र हैं, तो यहाँ से अगर सी अगर हम यहाँ इस जगह पर रख देंगे तो ए तो सीधी सी बात है, यहाँ सी से आगे तीन छात्र होंगे तो इससे भी हम पता नहीं कर पाएंगे। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बोल रहा है D V W, D V W, G S T, J P Q, M N K, तो इसमें असंगत को बताना है कि असंगत क्या है। तो डी का देखिए डी डब्ल्यू एक दूसरे के यहाँ से देखिए एक दूसरे के अपोजिट वाले हैं, तो डी का डब्लू, जी का टी, जे का क्यू, लेकिन एम का अपोजिट हो जाएगा एन, एम का अपोजिट होता है एन, जबकि यहाँ क्या दे रखा है के, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। देखिए जे और क्यू आपस में अपोजिट होते हैं, जी और टी आपस में अपोजिट होते हैं, डी और डब्लू ये सभी आपस में अपोजिट होते हैं, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, I B one B Y six F V ग्यारह जे एस सोलह एन पी। तो यहाँ से देखिए एक पाँच छः, छः पाँच ग्यारह, ग्यारह पाँच सोलह, सोलह पाँच इक्कीस, तो इक्कीस तो देखिए सभी में है, तो इक्कीस तो सभी में है, तो अगला ही हमको देखना पड़ेगा कि अगला क्या सीक्वेंस बन रहा है। यहाँ से देखेंगे तो बी और एफ में देखिए तो B C D E F तो प्लस फोर चल रहा है, तो यहाँ से देखेंगे जब एफ के बाद जे तो F G H I J तो प्लस फोर चल रहा है, तो एन में भी प्लस फोर करेंगे तो एन के बाद हो जाए एन ओ पी क्यू और आर, तो 21 का आर देखिए 21 और आर किस ऑप्शन में है, 21 आर एम, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ऑप्शन सी इसका करेक्ट हो जाएगा आंसर। इसी के साथ 30 सितंबर मॉर्निंग शिफ्ट का रीजनिंग का जो 25 क्वेश्चन थे वो पूर्णतः सॉल्व हुए। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। इसी के बाद हम लोग 30 सितंबर इवनिंग शिफ्ट, इवनिंग शिफ्ट का एनालिसिस मैथ्स और रीजनिंग का लेकर आएंगे, जल्द ही आपके सामने प्रस्तुत होंगे। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you for watching this video.